एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में नीले पक्षियों का एक झुंड सौहार्दपूर्वक रहता था। एक उज्जवल सुबह उनके समाशोधन के बीच में एक रहस्यमय चमकता हुआ नीला पंख दिखाई दिया। पक्षी चारों ओर इकट्ठे हो गए, उत्सुक लेकिन सावधान। बुद्धिमान बूढ़े उल्लू ने घोषणा की, जो कोई भी यह पता लगाएगा कि यह पंख कहाँ से आया, वही नया नेता होगा। बहादुर नीला पक्षी आकाश उस सुंदर पंख की उत्पत्ति का पता लगाने के लिए स्वेच्छा से तैयार हो गया। चमकते पंखों के धुंधले निशान के साथ घने पेड़ों और तेज नदियों के बीच से आसमान की ओर उड़ता हुआ वह एक छिपी हुई गुफा के पास पहुंचा, जिसमें भयानक आवाजें गूंज रही थीं। अंदर आकाश को एक शानदार नीला फीनिक्स मिला, जो चमकते नीले पंखों का स्रोत था। तुमने मुझे ढूंढ लिया है, फीनिक्स ने कहा। आपकी बहादुरी और जिज्ञासा ने आपकी योग्यता साबित कर दी है। इस पंख को लें और ज्ञान के साथ अपने झुंड का नेतृत्व करें। आकाश अपने झुंड में लौटा, चोंच में चमकीला पंख दबाए। विस्मय और सम्मान के साथ आकाश का स्वागत किया गया। उस दिन से आकाश ने साहस और दयालुता के साथ अपने झुंड का नेतृत्व किया और यह साबित कर दिया कि सच्चा नेतृत्व दिल से आता है।